नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं एगरी टेग गुरुजी और मैं हूँ आपका दोस्तुरेश जाट दोस्तों आज का ये वीडियो काफी कमाल और शांदर होने वाला क्योंकि हम आपके लिए ऐसी मशीने लेके आए हैं जिनसे आप अपना घर का काम तो करी सकते हैं साथ में इनको किराये पे चला के आप अच्छा खासा मुनाफा भी कमा सकते हैं तो इसी करम में आज मैं आया हूँ पंजाब के कोट को पूरा में चिबर एगरी एक्क्यूमेंट कमपनी में जहां हम पारूल जी सर से बात करेंगे और इन मशीनों के बारे में विस्तरी जानकारी प्राप्त करेंगे क्योंकि आज से पहले ये मशीने शायद मैंने भी नहीं देखी है कभी नई-ने चीज़ लाते रहते हैं सर स्वागत है आपका थैंक यू सर थैंक यू जी ये तो लोगों का प्यार है जो हम ने ने इनुवेशन समेशा करते रहते हैं ये जो मैं आप इस वीडियो के माध्यम से मशीने बताने जा रहा हूं ये एक ऐसी मशीने हैं जिनकी जरूरत हिंदोस्तान के हर कोने में हर घर में होती है इस मशीनों को आप अपने यूज में भी ले सकती हैं रेंटल इंकम किराए का काम बहुत अच्छा होता है और बेरोजगारी को दूर किया जा सकता है तो सर ये मशीने बताई है सबसे बहुत काम क्या करेगी सर इसमें हमारे तीन वेरियंट आती है एक हमारा आता है सबसे पहले मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये हमारी आटा चकी कम ग्रेंडर इसको आटा चकी ग्रेंडर बोला जाता है ये हमारी जो मशीन है इसमें अलग-लग तीन परकार की जालियां होती है इसके साथ आप आटा पीसना और आटा जूपी JO पीसा जाता है बहुत मुहीं पीसा जाता है मिर्च मसाला धनिया लहल्दी उनकी पिसाई का काम करती है यह मशीन सारे काम यह की मशीन करेगी है सिर्फ आपको जाली चेंज करना होता है हम तीनों किसम की जाली कस्टमर को साथ में देते हैं तो यहां से डालेंगे अपन यह इसका हॉपर होता है जी इस हॉपर के अंदर हमने अपनी जैसे गेहों को डालना है जैसे आपने हल्दी विगरा डालनी है मिर्च मसाले डालने है तो यह हपर अलग से दिया गया है यह हपर है यहां पर आपने डालना है और बहुत अच्छी क्वालिटी का फाइन क्वालिटी का मसाला मिर्च पैकिंग करके लोग इसको बेज सकती है मशीन का भी शांदार लग रही है जो किसान भाई अगर गर पर आटा पीजना चाता है या फिर गाउं में लगा देता जहां आटा चकी होती नहीं है जिसे फ्लोर मिली भी काते हैं तो वो किराये पे चला के भी काम कर लेगा तो इसका प्रोडेक्शन कितना सबसे पहले है एक कोई भी कोनेक्शन स्पेशल लेने की जुरूरत नहीं है जो घ्रेलू बिजली होती है पावर प्लग उसके उपर यह मोटर चल जाती है धाई एचपी का कॉपर वाइंडिड मोटर होता है जो हम साथ में देते हैं जी सर इसकी किम्मत क्या रखिए सर अपने सर इसका हमने प बोला जाता है मिनी राइस मिल यह अकेला धान कुटी का काम करती है जैसे वो मशीन मैंने आपको बताई ग्राइंडर का काम करती है यह मशीन जैसे कुछ स्टेट्स हमारी हैं जहां पर साल में दो दो या तीन तीन बार लोग धान की फसल लेते हैं और वहां पर चावल कि माड़ी स्टेट्स होती हैं और पॉलिश होती हैं और ब्रेकेज स्टाइब बहुत कम होती तो सर मुषिट मशीन चवांदा है कुल लिए था इस SP का को कौपर को पृंडिं मोटर एते इसकी क्या कब अपर को एक सब्सक्राइ into क suffrage START में फार्मर को एक सेट जाली का एक्स्ट्रा देती हैं हम हरे को सुजेशन देती हैं कि एक सेट जाली का तो हम साथ में देंगी देंगे एक सेट जाली का एक्स्ट्रा मंगवा के रखिए कभी तूट जाया तो काम आ जाए 26,000 में एक सेट जाली का एक्स्ट्रा मिलेगा और 25,000 में भी एक जाली तो साथ मिलेगी मशीन के राइस मिल वाली एक जाली स्पेर हम साथ में देंगे जी जी ये काफी जाली इंकलूडिंग GSTN ट्रांस्पोर्टेशन है तो सर ये उससे भी कुछ अलग टाइब की मशीन लग रही इसके बारा हम बताईए है सर ये तो हमारा बहुत ही यूनीक परड़क्ट है अगर हम दोनों मशीनों को कॉंबू करते हैं कॉंबू मीन्स राइस टू इन वन ये हमारी कंबाइंड यूनिट इसको बोला जाता है ये हमने अभी लांच किया मशीन एक साल पहले तो इसका बहुत जबरदस्ट डिमांड हमें आया और हर घर घर में ये मशीन जा रही है इसकी इतनी बंपर सेल है हमारी जी बिल्कुल दान का भी सीजन भी चल रहा है रोग दान का काफी बंपर पैदावार भी साल मैंने काली अकबार में बढ़ा ता होने वाली है तो उनकी सान भाईयों के लिए काफी बढ़े काम होगे है तो बिल्कुल ये जो हमारी मशीन है ये हम आपको 38,000 में 38,000 में जालियों का सेट एक्स्ट्रा हम फार्मर्स को साथ में देती हैं हम सुझेस्ट भी करती हैं कि जाली से एक्स्ट्रा मंगवाओ अगर कोई जाली एक्स्ट्रा नहीं मंगवाना चाहता तो हमारा प्राइज 35,000 है जी सर तो ये आटा भी कर देगी मसाले भी पीस देगी और दान का काम भी कर देगी इस मशीन के साथ हम दोनों काम ले सकते हैं जैसे ये हमारा ग्राइंडर आप देखिए ये ग्राइंडर यूनिट लगा हुआ है यहां से आप मिर्च मसाला आटा हल्दी पीसने का काम करें और जो ये वाला हॉपर है इसमें धान कुटी का काम होगा इसके अंदर तीन एच पी का कॉपर वाइंडिंग मोटर लगा होता है और एक आगे आप देख सकते हैं चेंज ओवर लगा हुआ है उस चेंज ओवर की मदद से आप जो भी काम करना चाहें अपने घर का काम करना चा लगाता है इसकी पी जो परडक्शन है धान की 130 से लेके 1500 किलो है और आटा या मिर्च मसाला 50 से लेके 60 किलो है यह 38000 की मशीन है जैसे कि दोस्तों आपको देख रहा है यह आपको काफी मशीने मिल जाएगी और काफी कमाल शांदार मशीन अब हम देखते हैं कि मशीन काम कैस से गरेगे सर थोड़ा बताइए बिल्कुल सर यह देखिए जैस के अंदर हमने स्पेशल क्वालिटी के ब्लेड्स लगाए होते हैं बहुत अच्छी क्वालिटी की हैं और यह होता है इसका रिंग और जाली जैसका रिंग और जाली है आप जाली अपने देखी तो इन में पाइनी के अंदर फिट होगी आप जो भी चाहें वह उस किसम की जाली लगाकर यह अपना काम ले सकते हैं मशीन के साथ तो सर मशीन आप काफी बढ़िया लेकर आएं किसान भाईों को खुद का काम भी आसान हो जाएगा और कोई किसान भाई बेरोजगार इस मशीन को ले जाएगे चलाएगा तो एक एनन उसको एक रोजगार भी मिल जाएगा बिल्कुल सर यह बताईए सर कि मशीने है तो मशीनों में खराबी भी आती है बिल्कुल आती है जी मशीनरी है प्रॉब्लम आ सकती है मशीन के अंदर उनका हमारे पास इन जितने भी हमारे इनका हर किसम का स्पेर पार्ट बहुत अच्छे रैटस में वाजिब रैडस में मौजूद है और हम कश्मीर से लेके कन्या कुमारी तक लोगों को अपनी सर्विस के लिए जाना ही जाते हैं और लोगों को स्पेर पार्ट की अवेलेबिल्टि भी करवाते हैं तो सर अगर क किसान भाई वीडियो देख रहे हूं मशिन उनको पसंद आई गए होगी यकिनन ये बात तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं अब बताईए कि प्रोसेस क्या है सर सबसे पहले तो मैं अपने किसान भाईयों को हमारे जो बहुत मेहंती फार्मर्स हैं या जो भी लोग किराई का क करना चाते हैं उनको ये गुजारिश करूंगा अगर हो सकता है तो आप बठिंडा से आगे पंजाब में बठिंडा से अगला शहर कोट कपूरा हमारी फैक्टरी में आईए छिबर एगरी एक्विपमेंट्स की आप तीनों मॉडल्स देखिए और तीनों में से जो भी 552-19706-9552-19706 और मेरे जो ब्रदर है मिस्टर राहुल छिबर उनका मॉबाइल नमबर है 98142-31007-9142-31007 आप हमें सिंपल कॉल करिए टेक्स्ट मैसिज करिए या वाट्स अप करिए कई बारी हमारा नमबर बिजी होता है चिंता करने की कोई बात नहीं हम आपको बैक क करेंगे तो आप हमें हमें और करिए जो भी आपको मशीन लेना है आप हमें बताइए इसका हमने एक बहुत ही नॉमिनल एडवांस पेमिंट सिर्फ 5000 प्या 5000 प्या आपको छिबर एग्री एक्विप्मेंट के करन्ट अकाउंट में जमा करवाना है और एक मैं रिक्वेस्ट करता हूं सबको बहुत बार होता है कि किसान भाई पैसा जमा करवा देते हैं हमें मालूम नहीं परता है ये पेमिंट किसका आया है पेमिंट जमा करवा के अगर आप किसी बैंक से करवा रहे हैं तो उसका रसीद हमें भेजिए वाटसेप के माध्यम से अगर आप पेमिंट फार्मर के घर तक पहुंच आएंगे, जब मशीन उनके डिस्टिक में पहुंच आएगा, हमारे एक्जीक्यूटिव उनको कॉल करेंगे, बकाया पेमेंट, वो हमारे अकाउंट में N.E.F.T. करवाएं, जमा करवाएं, तो हम यहां से एक मेल कर देंगे, ट्रांस्पोर्ट कम बेजते हैं, वो वुटन बॉक्स के अंदर भेजा जाता है, कि उसकी मदद उसकी वुटन बॉक्स में बेजने से, इसमें ब्रेकेश की चांस रही नहीं जाते, हम वुटन बॉक्स से भी है, छिबरेग्री.कॉम, उसे भी उस पर भी चेक कर सकते हो, इंडिया मार्ट में द देख सकते हो अरूल जी हमारे किसान भाईयों के लिए ये मशिन लेके आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद नहीं थैंक यू जी थैंक यू तो दोस्तों उम्मिद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा इस वीडियो को आपने यहां तक देखा है तो इस इन ब मशीनों के बारे में आपका क्या सोचना और इन मेंसे कौन सा मोडल आपको लेना है इस बारे में अपनी राय कमेंड करके हमें बता ना भूले और इन बहुत जल्दी नहीं विडियो में जब तक के लिए जह ज़वान ज़ए किसान